हमारा जैसे वेतन दिया वैसे हमारा रोजगार जो है हमें दे दे।
मैं तो ये सरकार से गुजारिश ये करूँ हमारी नौकरी वापस दे दे बस।
एक सरकार का ना मंत्री आया, ना विधायक आया, ना कोई पार्षद आया। और राजनीति करने के बाद इन बच्चों का क्या नुकसान था, इन जनता का क्या नुकसान था?
अगर इनको जॉब दी थी तो क्यों नहीं प्रॉपर जो है इनको लेटर दिए गए?
ये राजधानी है जहाँ पर लोग बैठे हुए हैं कि भाई अपनी मांगों के लेके एक सरकार का आदमी नहीं आ रहा, ये लोकतंत्र है।
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका Saugandh TV देख रहे हैं आप। और लगातार मार्शल जो हैं वो धरने पे बैठे हुए हैं। लगातार मार्शल्स की एक ही मांग है कि उनका बकाया वेतन उनको मिले। सोलह हजार से ज़्यादा मार्शल्स की संख्या जो है वो दिल्ली में है। 2015 में इन लोगों को जो है वो तैनात किया गया था, सुरक्षा के लिए तैनात किया गया था, लेकिन आज यही मार्शल्स जो हैं वो धरने पे बैठे हैं, अपनी मांगों को लेके जो है वो सड़क पे बैठे हैं। लेकिन मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल हैं कि वो नींद से नहीं जाग रहे हैं, वो चुनावी रैलियों से जो है वो अपने आप को खाली नहीं कर रहे हैं कि इन मार्शल्स की तरफ जो है वो देख पाएँ। ये वही मार्शल्स हैं जिनको कई महीनों से जो है वो वेतन नहीं मिल रहा है। कुछ मार्शल्स को जो है वो नौकरी से भी जो है वो हटा दिया गया है। तमाम मार्शल जो है वो यहाँ पे बैठे गए बैठे हुए हैं, उनसे बात कर लेते हैं। आ, कब तक जो है चलने वाला है प्रोग्राम?
मैडम ये तो अनिश्चित काल के लिए फ़िलहाल चलेगा, जब तक केजरीवाल सरकार की के काम हमारे ऊपर ध्यान नहीं आता। इनका फ़िलहाल तो ध्यान है नहीं, क्योंकि ये रैलियों में अभी फ़िलहाल बिजी हैं। ये नहीं कि इनके यहाँ से अभी कब तक दस दस हमारे मार्शल एक्सपायर हो चुके हैं सिर्फ ड्यूटी और जॉब के चक्कर में। अभी भी इतने सारे बैठे हुए हैं, कुछ अभी आ रहे हैं, परमिशन लेने गए हुए हैं, देखते हैं परमिशन देते हैं कि नहीं। और हमारा यही है कि
तो अरविंद केजरीवाल की तरफ से जो है वो क्या कहा जा रहा है? क्या
आ गया मैडम अभी कुछ नहीं, बस झूठ झूठ झूठा आश्वासन दे रहे हैं कि होमगार्ड की कर रहे हैं वैकेंसी। अभी बीच में भी गए भी थे दो तीन दिन पहले, होमगार्ड को बोल के आए हैं, जो सत्तावन सौ वैकेंसियाँ थी उस पर होमगार्ड लगेंगे, लेकिन उनमें भी कंडीशन रख दी कि आप फिजिकल पास करो। अब बताओ जिसकी उम्र पचास पचपन सत्तावन साल हो गई वो कैसे फिजिकल निकाल लेगा? चलो हमारे तो कोई दिक्कत नहीं, हम तो निकाल लेंगे, बाकी इसमें जितनी काफ़ी लेडीज़ ऐसी हैं, महिलाएं भी हैं जो चालीस पचपन साल की हैं, वो कैसे फिजिकल पास कर लेंगी? आप तो महिलाओं की बात करते हैं पर महिलाओं के साथ ही अत्याचार करवा रहे हैं।
देखिए तमाम जो है यहाँ पे और भी मार्शल्स हैं, महिला मार्शल्स के पास जाते हैं, उनसे बात करते हैं। मैम, जब जो है ज्वाइनिंग करवाई गई थी उस वक्त तो ये बोला गया था कि रोज़गार जो है दे रहे हैं हम सबको, मार्शल जो है रख रहे हैं सबकी सुरक्षा के लिए। आज मार्शल्स खुद सुरक्षित नहीं हैं, खुद वो बेरोजगार हो चुके हैं, क्या कहेंगी?
मैम हम तो यही कहते हैं कि दिल्ली सरकार से कि जो हमारा रोजगार है हमें वापस दे दे, बस यही कहना चाहते हैं।
वेतन भी काफ़ी समय से नहीं।
अब तो मिल गया वेतन, तो हमें मिल गया, लेकिन हमारा जैसे वेतन दिया वैसे हमारा रोजगार जो है हमें दे दे, क्योंकि हमारे घर में मैं ही हूँ, मेरे बच्चे मतलब मेरे हस्बैंड नहीं है, तो जो जो है मेरा मेरे घर से तनख्वाह से ही घर चल रहा है। तो ऐसी बहुत सी महिलाएं हैं जिनको मतलब उन्हीं की सैलरी से गुजारा हो रहा है घर का, बच्चों की स्कूल फीस है, कुछ भी है, जो भी है हमारा उससे ही गुजारा हो रहा है। तो अब अगर जो हमें निकाल दे तो हम कहाँ जाएंगे, क्या करेंगे बताइए। और 2012 से हम
क्या क्या बोल के जो है वो अब मार्शल्स को हटाया गया है?
बोल निष्काम है, ऐसे ऐसे कुछ धारणाएं लगा दी कि भाई नहीं, निष्काम है ये, इसमें कोई मतलब पेमेंट वगैरह नहीं होती, इसको उसलिए यूज़ करो, मतलब डिजास्टर वगैरह में कहीं हो जाता तो उसमें आपदा काल में ड्यूटी दी जाए, इनको वैसे नहीं रखा जाएगा, ऐसे कुछ करके हटा दिया गया है। लेकिन अगर जो हम ड्यूटी के दौरान भी निष्काम ड्यूटियाँ बहुत करते हैं। अभी जी ट्वेंटी थी, जी ट्वेंटी में हमने बारह बारह तेरह तेरह घंटे ड्यूटी की है, उसकी कोई पेमेंट नहीं, कुछ नहीं। हम ड्यूटी करते करते भी निष्काम ड्यूटियाँ भी करते हैं, तो हमें ड्यूटी देंगे तभी तो हम कुछ हम जिससे हमारा घर चलेगा, तभी तो हम निष्काम ड्यूटियाँ भी दे पाएंगे। ऐसे खाली बैठ के तो हम निष्काम ड्यूटियाँ नहीं कर पाएंगे ना, कुछ हमें हमारा भी तो सोचना चाहिए ना भाई।
बिल्कुल सही बात है। तो देखिए अगर बात की जाए तो दीपावली का जो है वो पर्व आ रहा है, जहाँ पे चारों तरफ जो है लोग जो हैं वो हर्षोल्लास मना रहे हैं, दीपावली का जो है उसके लिए सोच रहे हैं कि दीपावली को जो मनाया जाएगा, लेकिन मार्शल जो हैं वो यहाँ पे बैठे हुए हैं। क्या लगता है मैम, दीपावली कैसी होने वाली है मार्शल?
दीपावली बहुत बेकार होने वाली है।
हम्म
हमारा मैं तो ये सरकार से गुजारिश ये करूँ हमारी नौकरी वापस दे दे बस, कहीं भी हमें लगा दे, हमारा रोज़गार मत छीने।
हम्म हम्म क्या बोला जा रहा है सरकार की ओर से, क्या आश्वासन?
कोई आश्वासन नहीं आ रहा, कोई कोई मुझसे पूछने भी नहीं आ रहा तुम क्यों बैठे हो, किस कारण बैठे हो, क्या, कोई बात ही नहीं कर रहा हम लोग से आके, कोई नहीं आ रहा मैम।
हम्म जी है मार्शल जो है वो सड़कों पे हैं, रोड पे बैठे हुए हैं काफ़ी दिनों से, कई मार्शल जो है उनकी डेथ भी हो चुकी है। क्या कहेंगे, कब तक सरकार संज्ञान लेंगी इसके ऊपर?
मैम सरकार तो संज्ञान क्या गूंगी बहरी होके बैठी हुई है सरकार, दिल्ली सरकार। एक सरकार का ना मंत्री आया, ना विधायक आया, ना कोई पार्षद आया, ना कोई सरकार की तरफ से कोई एलजी साहब आए, ना कोई एमपी साहब आए, ना राज्यसभा के एमपी साहब आए। एक आदमी आने को तैयार नहीं है। क्या ये देश की जनता नहीं है? ये क्या देश देश के कहीं और किसी और देश से आए हुए हैं? ये बेरोजगार क्यों कर दिए गए भाई? एक साइन पे आप बेरोजगार कर रहे हो, आप किसी को भी बेरोजगार करने का आपका अधिकार किसने दिया? आप उनको कम से कम नोटिस पीरियड दे देते, उनको उस टाइम दे देते कि भाई वो कहीं और नौकरी। आप पंद्रह पंद्रह साल पहले आपको एक्ट का हवाला दे के आपने वापस कर, पंद्रह साल पहले एक्ट नहीं था तो एक भी अधिकारी उसमें सस्पेंड नहीं हुआ, एक भी मंत्री ने इस्तीफा नहीं दिया, तो कहाँ तक ये जायजमेंट है मैम? ये गलत हो रहा है हमारे साथ में। और इस, इस गलती सरकार की है, दिल्ली सरकार की है, और दिल्ली सरकार इस पर तत्काल पर। आज हमारे कई सारे मार्शल्स, मैं कह रहा हूँ मैडम, यहाँ धरने पे आते हैं और उनको पता लगा कि हमारी नौकरी जा रही है, उनकी मृत्यु हो गई, हार्ट अटैक, अस्पताल जाते थे मृत्यु हो गई उनकी। कई सारे मार्शलों को हमने खो दिया अभी तक लगातार, और लगातार एक ना एक मृत्यु हो रही है हमारे मार्शलों की, और सरकार फिर भी नहीं सुन रही है, ना ही उनके सरकार उनके जितने भी लोगों की मृत्यु हुई उनको एक रुपए का मुआवजा नहीं दिया उन्होंने सरकार ने।
क्या लगना चाहिए, क्या लगता है, क्योंकि दिल्ली सरकार खुद जो है एक अगर बात की जाए एक आंदोलन से निकली हुई सरकार जिसे कहा जाता है कि एक आंदोलन से निकली, अब एक आंदोलन जो है वो यहाँ पे मार्शल्स भी कर रहे हैं, आशा वर्कर्स भी कर रही हैं, तमाम और भी जगहों पे जो है दिल्ली सरकार जो है वो घिरती हुई नजर आ रही है। अगर बात की जाए तो केजरीवाल के ऊपर भी ईडी की तलवार जो है वो लटक रही है। क्या लग रहा है कि ईडी से डरे हुए हैं इसीलिए मार्शल्स की नहीं सुनी जा रही है, या केंद्र सरकार सहयोग नहीं कर रही है तब जो है दिल्ली सरकार काम नहीं कर पा रही
मैम ये जो सरकार है नहीं, आम आदमी पार्टी की सरकार, पहले आम आदमी, लेकिन मैम मैंने खुद कई बार ज्ञापन दे दिया कि भाई आप हमसे अपॉइंटमेंट के लेटर दे दिए, कभी हमसे बात करो, मिलो आप हमसे। आप सामने सचिवालय के सामने बैठे थे, रात को हमारी महिलाओं को डिटेन करके लेके जा रही है पुलिस, उठा रही है, गिरफ्तारी हो रही है, फर्जी एफ I हो रही है सरकार के कहने पर। भाई आप, हम लोकतांत्रिक देश है, लोकतंत्र में हम अपनी आवाज़ उठाने के लिए protest कर सकते हैं। ये आंदोलन चल रहा है मैम सत्ताईस तारीख से, लेकिन सरकार की नज़र नहीं है। दूसरी चीज़ कि भाई ये एक राजनीतिकरण मैम, किसी का नुकसान नहीं था सिविल डिफेंस वॉलंटियर से, इतना सारा काम किया और इतनी सारी लोगों की सेवा करी कोविड के अंदर में, पूरी दिल्ली के अंदर। आज देख लो जितनी भी स्कीम आएगी ना दिल्ली सरकार की, वो सारी फेल हो जाएगी, क्योंकि सिविल डिफेंस में जितना काम किया है ना वो आज दिल्ली की जनता आज वो देखेगी। ऑड इवन देख लो, रेड लाइट ऑन ऑफ देख लो, एक आदमी नजर नहीं आया किसी भी सरकारी संस्था का। हर जगह सिविल डिफेंस आएगा, हर जगह सिविल डिफेंस कोई काम करने के, उसके बाद उनके निष्काम, उनकी डिजास्टर के लिए टीम बनाई हुई है मैम, डिजास्टर के लिए टीम बनाई हुई है तो डिजास्टर के अंदर काम करवाए ना। आज वो क्या नाम है, कई जगह मेलाओं में लगा रखा, वहां लगा ये डिजास्टर नहीं है मेला। और एक मिनट क्या, और अभी कई सारे फिर ऑर्डर निकले मैम, कुछ लोगों को फिर ले लिया गया सिविल डिफेंस के अंदर में, वो किस एक्ट के हवाले में ले लिया जा रहा है, 189 से लोगों को ले लिया गया। इसके बाद भी डिजास्टर के नाम पे कि डिजास्टर की टीम के अंदर में काम करेंगे, तो डिजास्टर के अंदर में काम करने के लिए वो 189 लोगों को आपने ले लिया, तो इनको भी ले लो आप।
है? सोलह हजार मार्शल्स की है दिल्ली के अंदर।
मैम दस हजार सात सौ बानवे लोग हैं लगभग जो कॉल आउट ड्यूटी पे रेगुलर काम कर रहे थे और पंद्रह सालों से कर रहे थे। केजरीवाल जी ने नहीं दिया था ये, ये शीला दीक्षित के टाइम से चल रहा है। किरण बेदी ने जब 2010 में लेकर आई थी सिविल डिफेंस को रेवेन्यू डिपार्टमेंट के अंदर, जब से काम हो रहा है, ये आज नहीं काम किया है सिविल डिफेंस केजरीवाल ने नहीं, केजरीवाल के टाइम पे बम्पर भर्तियां हुई हैं, लेकिन ये स्कीम उन्नीस सौ अड़सठ के अंदर भी काम कर रहे थे देश की सेवा करने के लिए सिविल, लेकिन राजनीति की वजह से आज सिविल डिफेंस को बदनाम कर दिया गया। और राजनीति करने के बाद इन बच्चों का क्या नुकसान था, इन जनता का क्या नुकसान था, इन जो बैठे काम करने वाली महिलाओं का क्या नुकसान, क्या सरकार का नुकसान था, इनका क्यों नुकसान किया भाई केजरीवाल जी ने या दिल्ली सरकार ने, इनकी क्या गलती थी? आपने भर्ती किया था हमें, तो आपने ये थोड़ी ना बोला था हमसे कि भाई आप आ, हम जाके आपको सरकार को लेटर दिया था कि हमें नौकरी दो, सरकार ने हमें बुला के नौकरी दी थी ना, तो सरकार आज क्यों हटाने का काम कर रही है?
पहले पहले तो मार्शल जो है वो खाली वेतन की मांग कर रहे थे कि जो वेतन नहीं मिल रहा है वो मिले, अब जो है कहीं ना कहीं नौकरी भी हाथ से चली गई।
मैम पहले तो वेतन का मांग था कि वेतन रोक रखा था छह छह महीने, उसमें अस्सी परसेंट लोग किराए के मकान में रहते हैं, ठीक है। उसके बाद जितने भी थे वो इतना महामारी की तरह फैली कि भाई उनके घरों के जो राशन थे वो राशन बंद कर दिए, मकान मालिकों अपना घर से फेंकने लगा, सामान फेंकने लगा, वो रोड पर आ गए, पुलिस यहाँ से डिटेन करने लगी, पुलिस एफ I करने लगी, कई साथियों पे एफ I कर रही है, लगातार उसको पकड़ कर ले जा रही है पुलिस, गिरफ्तारियां हो रही हैं। भाई अपनी मांग के लिए बैठे हुए हैं, सामने मुख्यमंत्री साहब बैठे हैं, सामने मार्शल बैठे हैं सचिवालय के सामने। पिछले सत्ताईस तारीख से आंदोलन चल रहा है, लेकिन एक आदमी नहीं आया। कितनी बड़ी ये दिल्ली राजधानी देश की, ये राजधानी है जहां पर लोग बैठे हुए हैं कि भाई अपनी मांगों के लिए एक सरकार का आदमी नहीं आ रहा। ये लोकतंत्र है, ये लोकतंत्र की हत्या की जा रही है।
लेकिन बीच में अगर बात की जाए तो बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा मार्शलों के समर्थन में पहुंचे थे।
मैम बीजेपी वीरेंद्र सचदेवा जी हमारे बीच में आए थे और उन्होंने आश्वासन दिया था कि हम एलजी साहब के पास में आपका लेटर लेकर जा रहे हैं और एलजी साहब आप के पास में आपका प्रपोजल रखेंगे, लेकिन अभी तक वो कोई ऐसा खुशखबरी या कोई चीज़ें आ नहीं रही है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि वो काम कर रहे हैं अंदर अंदर से, इसकी मुझे अभी जानकारी नहीं है, लेकिन हमारे बीच में आए थे। लेकिन आम आदमी पार्टी का एक भी आदमी नहीं आया, ना उनका मंत्री आया ना विधायक आया। कितनी आम आदमी पार्टी, आप समझ सकते हो मैडम, आम आदमी है ये, ये जो बैठे हुए आम आदमी लोग हैं। आज इनकी समस्या के लिए कोई सरकार का आदमी नहीं आ रहा, तो इसका मतलब ये राजनीतिक आदमी, इन्होंने पार्टी का नाम चेंज कर देना चाहिए, आम आदमी छोड़ देना चाहिए।
मेरा तो सिर्फ इतना कहना है, ये इतने लोग भूखे मर रहेंगे अब चार महीने की जिनकी तनख्वाह नहीं है, दिवाली पास में कैसे इन लोगों को दिवाली मनाएंगे? ये यहाँ बैठे हुए हैं। नंबर एक, अगर इनको जॉब दी थी तो क्यों नहीं प्रॉपर जो है इनको लेटर दिए गए, चाहे किसी भी डिपार्टमेंट में से। हालांकि सिविल डिफेंस जो है पहले जो है वॉलंटरीली होता था, मैं सिक्सटी टू में मैंने सिविल डिफेंस में काम किया है, दैट वाज वॉलंटरीली। बाद में इनको पेमेंट करनी शुरू कर दी, तो क्यों नहीं इनको प्रॉपर जो है वो दिया गया? जब आप जॉब काम करवा रहे हो इनसे तो उसके लिए प्रॉपर एक लेटर देना चाहिए था ना अपॉइंटमेंट का, क्यों नहीं मिला? और फिर इन सबको आपने सड़क पर ला दिया, किस वजह से?
तो दिल्ली सरकार आपको इसमें फेल होती हुई नजर आ रही।
एब्सोल्युटली फेल है।
तो देखिए, लगातार मार्शलों की जिस तरीके की मांगे हैं, कहीं ना कहीं दिल्ली सरकार को जो है वो मांगनी माननी ही पड़ेंगी। आप लोग क्या सोचते हैं, क्या आपकी लोगों की राय है, हमें जरूर बताइएगा। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Saugandh TV.
आप देख रहे हैं Saugandh TV, सौगंध वतन की।